हेलो दिस इस प्रदीप और आज जब स्वीडिश बना जारे आप बिना गैस यूज किते और आप आप स्वीडिश बना वांगे ब्लैक बर्बन तो तुसी एदी जगाते और यो बिस्किट भी उज़ कर सकते हो मैंनो नहीं मिले ता में दिनाल बना जारी हैं ऐसे गर के मैं अ आप प्लेट विच निकाल लांगे अगर तुसी होड को इसकिट भी उसकार रहे होता हो वी इस तरह लेगा कि उन्हादी क्रीम वाइट होवे और बारों हो ब्लैक कलर वेच्छों ता इन ए बिसकिट लाके मैं इन्हादी वाइट क्रीम अलग कर लिया और बिसकिट अलग कर बिल्कुल ऐसे ही तरह आपा बाकी फोर पैकेज स्विच्चों भी बिसकिट कर लांगे ते उन्हादी वाइट क्रीम अलग कर लांगे होने अल्मोस्ट हो गया है सारा ते वाइट क्रीम में अलग कर लिया और बिसकिट होन तोड़ तोड़ के मिक्सर विच पावांगे ते इनन दा इख फाइन पावडर बना मांगे अपा अन्हे सारे इस तुरह मिच में पाल है ते इन दा पावडर बन आपि जाना ब्यासी और इस तरह इन दा पावडर बनागे होन अर अबा पाव्डर किसे भी एक बठर विच कर लांगेues जीदे विच तुसे एक डोद रार का पहला थोड़ा थोड़ा पागी में नाली मिक्स करूंगी और जदो थोड़ा मिक्स हो गया ता बागी में उन्हों हाथ ना जद्धापा आठा गोंदिया जे और श्तर गेनल गोंद लबागे तहों ने हैं मिक्स्टा हो गया सी हुन अपा इन्हों थोड़ा थोड़ा गोन लेने हैं और अल्मोस्ट रेडी है और एक सॉफ्ट जा डो त्यार हो जेगा थो आड़े गोल हुन इन्हों अपा इत्ये कवर करके राखते हैं क्योंकि बार मख्यां बहुत ने और बहुत जादा तंग कर रही हैं और अजेड़ा दोद्ध बचिया है इन्हों अपा फेर यूज़ करांगे और वाइट वाली जेड़ी क्रीम सीगी ओनों अपा किसे बरतन विच पालांगे जेदे विच आपा ओदा डो त्यार कर सकी है तिये ओदे विच तुसी किसे विच रंदे ड्राइफ रूट्स पास आग दे और टेस्ट लई ता में थे काजुब दाम ते पिस्ता पाले आए और ओदे विच पाईए एक कॉली कोकोनट पाउडर और ये सब पॉन्त बाद ओदा कलर यलो बनौना आए आपां ता यलो कलर बनौनली में विच पालिया यलो कलर जेड़ा अपने को दो दो पहला बचे असी आपां एहे ओदे विच पाले आए इस तरह है एक्शली में तो थोड़ा ज़्यादा प्या गया थे थोड़ा ज़्यादा ही ब्राइट हो गया वैसे अगर तुसे कोई होर कलर यूज़ करना चानने हो ता होर कर सकते हो और इस तरह अपां उद्धे इदा एक सॉफ्ट जड़ो त्यार करांगे एक्शली उद्धे विच मेर तो एकठा नहीं हो रहा थी इस करके मैं उन्हों एक प्लेट विच पाले या क्योंकि एक रोल त्यार करना बहुत मुश्किल थी और इस तरह एक रोल त्यार कार लिया है मैं और इन्हों उन्हाटाइम अपा इस तरह ही रखांगे अगर थोड़ी तो थोड़ा रोल थोड़ा पतला हो जान दे तो तुसी कोकुनेट पाउडर थोड़ा होर पा सकते हो ते इदर में एक अल्मीनियम फोईल ले लिया है तुसी कोई भी फोईल यूज कर सकते हो विच इस तरह पेड़ा राखके उन्हों प्रेस करके उन्हों उपर फोईल राखके अपा इन्हों वेलांगे इस तरी किनल वेलांगे थोड़ा एदना वेलांगे कि जड़ा आपा पहलना रोल थियार कीता है वो एदी विच पूरा आजवे ता ओल्मोस्ट में ओन्नी को लेंध तक वेल लिया है बहुत पतला नहीं करांगे नहीं तरह लाग जेगा और इस तरह इन्हों वेलांगे आपा जेड़ा ओवला रोल त्यार कीता सी उन्हों विच रख दांगे इन्हों विच रख दांट बाद इस तरह कीना लपा इन्हों रोल करांगे सिल्वर फॉइल विच नहीं लानी थोड़ा जे रोल करके उपर नूं कार लिया करनी है और जो थोड़ा जे बचिया उन्हों इस तरह कीना रोल करके इन्हों बंद कारत वांगे एकुश इस तरह दो रोल बंजेगा जदो इस तरह रोल बंजेगा ता आपा सारी अलमीनियम फोईल दे नाल ही इनो बंद कर दुआंगे और इस तरह इनो बंद करने तो बाद आपा इनो दो कंटे रेफ्रिजिरेट करांगे क्योंकि चॉकलेट बहुत ज़्यादा जल्दी पिगल जांदी हुंदी है तो उनों कटन तो बहला उनों रेफ्रिजिरेट करना जुरूरी है वैसे भी ये गर्मिया था मौसम है तो करना ही पेंदा है दो कंटे हो जुके हम ये में इह फ्लेट त्यार और लगा रही है ये वीच में खस खस पा लिया उन्हें उपड़ लगाए दहां ए दो गंटिया बाद मैं रोल भी कर दिया है और बहुत हाड हो गया सियो हो उद्य उपर रोल करके मैं खस-खस लगा ली खस-खस लगा अंतो बाद आपा उन्हों इस त्रिक्के नाल कट लिया इलास्ट वाल पीस से तह एक साइट तो चॉकलेट ही दिख रिया और दूस्ट्री कर सकते हैं या थोड़ा ज़ा हो ठंडा करके सर्व कर सकते हो एक गरम बहुत हो देने और अगर तो नो साथी आज दी रेसिपी पसंद आई तो तुसे लाइक और कोमेंट करके ज़रूर दुस्यों थेंक्यों फोर वाचिंग दे हॉल वीडियो और अगर तो नो साथी रेसि ज़रूर करो और साथा फीस्बुक ते इंस्टाग्राम पेज वी फॉलो ज़रूर करो जाके थेंक्यू बाइबाइ